रोहिश शर्मा को रोकना बहुत मुस्किल है औस्टेलिया दिगज ने विस्व कप से पहले दिया बड़ा बयार ICC World Cup 2013 शुरू होने में अब कुछी दिन बचे हैं सभी टीमें टूनामेंट से पहले वार्म अप मैच खेल रही हैं वो वही विस्व कप का पहला मुकावला डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लेंड और न्यूजिलेंड के बीच अहिंदाबाद के नरेंदर बोधी स्टेडियम में खेला जाएगा बार्तियकर के टीम अपने अवियान की सुरुबात आठ अक्टूबर को चैनले में ऑस्टेलिया के खिलाफ करेगी वर्ल्ड कप के मुकाबले से पहले उस्टेलिया के धाकडवले बाद मारनस लावुशैन भारतियकर के टीम की कप्तान रोहिशर्मा कुलेकर बड़ा वयान दिया है बात चीत करते हुए लावुशैन ने कहा है रोहिट ऐसे खिलाड़ी है जो बिना कोई योखे मुठाए तेजी सिरन बनाने की काबलियत रखते हैं एक बार जब बे अपनी लाइप राप्त कर लेते हैं तो उन्हें रोकना बहुत मुस्किल हो जाता है बताने कि इससे पहले वया उस्टेली आई टीम वर्डर गवसकर ट्रॉफी के लिए भारत दोरे पर आये थे तो उस समय भी मार्शन ने रोहिट की काफी प्रसंसा की थी और कहा था कि जितना संबब होगा बे भार्टिक अप्तान की बल्लेवाजी से सीखना चाहेंगे बताने कि मौझूदा समय में हिट मैं शानदार फॉर्म में चल रहे हैं राज कोट में उस्टेले के खिलाफ हाली में तीसरे वर्डे मैच में उन्होंने 57 गैंट पर 81 रनों की पारी खिली थी इससे पहले एस एकब 2023 में भी वो शानदार लाय में दिखाए दिये थे और जूनमेंट में 38 सतक लगाए थे रोही शेर्मा के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताए आपी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में